हेलो फ्रेंड्स, कैसे सब? सब बढ़िया। आज किसी बच्चे ने पूछा था और बहुत सारी क्वेरीज भी आ रखी हैं कि सर सीपीओ का मेंस हो चुका है, इसके बाद जो मेडिकल होने वाला है उसमें क्या-क्या चीज़ें हमें सावधानियां रखनी है या क्या-क्या प्रिकॉशन लेनी है, या सर मेडिकल कैसे होता है हमें ये नहीं पता, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ यही सीखेंगे हम लोग कि जो सीपीओ का मेडिकल होता है उसमें क्या-क्या प्रोसेस होती हैं, क्या-क्या चीज़ें चेक होती हैं और कैसे चेक होंगी, कोई जुगाड़ लगेगा नहीं लगेगा, ठीक है। इन सब चीज़ों के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जी, ठीक है। बाकी अभी सीपीओ का मेंस हुआ है, ठीक है नहीं, हाल ही फिलहाल में कल या परसों ही हुआ दोस्तों, ठीक है जी। तो बच्चे कह रहे हैं कि ज़्यादा मुश्किल नहीं आया सर, लेकिन मॉडरेट लेवल का था। जिस साल पिछले साल जैसा पेपर हुआ था उस साल इस साल उस जैसा नहीं था जी, ठीक है। इस साल थोड़ा सा क्या है, तब्दीलियाँ की गई हैं एसएससी ने, तो थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चन फ्रेम कर रखे थे दोस्तों। तो इंग्लिश को आप हल्के में नहीं ले सकते, आपको तैयारी करनी पड़ेगी डियर्स। पहले क्या होता था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाए और काम चल गया, अब वैसा नहीं है दोस्तों, कंपटीशन इसमें भी हाई हो चुका है। तो चलिए एक बार डिस्कशन करते हैं कि होता क्या है जी। तो मैं अपने बारे में बताता हूँ, जब मेरा सीपीओ मेडिकल फिजिकल हुआ था ना, तो 2018 वाले सीपीओ में मैं सिलेक्टेड हूँ दोस्तों एज ए सब इंस्पेक्टर। तो सेंटर मेरा था बुध बुधपुर, जो दिल्ली में नोएडा है ना दोस्तों, नोएडा नहीं सॉरी दिल्ली में पता नहीं जगह कौन सी दोस्तों, मैं वहाँ पे गया था। तो वहाँ पे मेरा मेडिकल का सेंटर था दोस्तों, ठीक है जी। तो एक बात ध्यान रखना, पहले तो आप लोगों को मेडिकल सेंटर पे टाइम रहते पहुंच जाना जी, ठीक है जी। बाद में क्या होता है कई बार एंट्री नहीं देते, बाकी एंट्री मिल जाती है लेकिन आप लोग टाइम से पहुंच जाना जी, ठीक है जी। और वहाँ जाके क्योंकि एक दिन या दो दिन शायद आपको रहना पड़ सकता है, तो पहले जाके सेटलमेंट कर लोगे कि कहाँ रहना है, कहाँ खाना पीना है, तो कोई दिक्कत होगी नहीं आप लोगों को जी। फिर आएगी जब हम लोगों को एंट्री मिली ना, एंट्री मिलने के बाद हम लोगों के हॉल में बिठाया गया जी। हॉल में बिठाने के बाद क्या किया कि जितने भी कैंडिडेट आए थे मेडिकल के लिए उनको एक लाइन में किया गया और उनको एक एक ग्रुप्स बना दिए, कम से कम 20 का ले लिया, 15 का ले लिया, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, वो 15 का बनाएंगे या 20 का बनाएंगे, ठीक है। अलग अलग ग्रुप्स बना दिए गए और बोला कि अपने कपड़े उतार दो दोस्तों, ठीक है, मतलब अपने अंडर गारमेंट्स, अपने बनियान वगैरह में अपना रहो, अपने जो लोअर पहन रखी पैंट वगैरह पहन रखी आप वो उतार दो, ठीक है। तो अंडर गारमेंट में सभी को कर दिया और वहाँ पे बैठा दिए गए। तो 20-20 क्या है, कुल मिला के मान सकते हो ग्रुप बनाए गए होंगे जी, ठीक है जी। तो फिर वहाँ पे क्या है, सबके एडमिट कार्ड होते ही हैं, डॉक्टर को पहचान दिए जाते हैं कि ये वाले कैंडिडेट को आप चेक करोगे और ये वाले कैंडिडेट को आप चेक करोगे जी। तो वहाँ पे बुलाया गया। सबसे पहले जो डॉक्टर ने बुलाया था ना दोस्तों, वहाँ पे पहले क्या चेक किया था, ईयर, कान, फिर आई, फिर टीथ और नोज। तो थोड़ा सा इनके बारे में बात करेंगे क्या क्या वहाँ पे चेक हुआ दोस्तों। तो जो ईयर था ना दोस्तों, मैं एक्चुअली मैं घर से खुद ही साफ करके चला गया था वहाँ पे जी। ईयरबड्स आते हैं ना, उनसे साफ सफाई हो गई थी जी, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँ कम से कम आप साफ करवा के जाना। हालांकि इसका पॉइंट बहुत कम बनता है वैक्स का, जो वैक्स क्लीनिंग होती है ना, इसका पॉइंट नहीं बनाते डॉक्टर, लेकिन फिर भी वो कुछ कहेंगे आपको शर्मिंदगी महसूस होगी, तो उससे पहले क्या अपना साफ सफाई करके जाना है दोस्तों वहाँ पे, ठीक है।
फिर कहते हैं सर कैसे होता है, वो करते कुछ नहीं है, एक तो टॉर्च लेते हैं, टॉर्च मारेंगे आपके कान में, देखेंगे कोई वैक्स वगैरह नहीं, कान के पर्दा वगैरह फटा हुआ नहीं, ठीक है। और एक उनके पास मशीन होती है वो कान के अंदर डालते हैं जी, जिससे आप लोग वो जो दूर रखी चीज़ है ना वो ईजिली आप उनको पास दिखाई देती है जी, जिससे पता लगता है कि कान का पर्दा फटा हुआ है या नहीं फटा हुआ जी, ठीक है जी। तो ये होता है कान की चेकिंग, ज़्यादा कुछ होता नहीं इसके अंदर, बस इतना ही होता है। एक बार देखेंगे वो डाल के चार पाँच सेकंड में वो हटा लेंगे जी, वहाँ पे पता लग ही जाता है उनको कि कान साफ है या नहीं। तो एक बार आपने कान जरूर साफ करवा लेना, ये बात ध्यान रखोगे दोस्तों। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा कंसर्न का दिक्कत देती है ना, वो देती है आई वाली, कि बच्चे सर कि आई हमारी कौन सी आ, किस कौन से टाइप की होनी चाहिए, कितने का चश्मा हमें अलाउड होगा दोस्तों, उन सब चीज़ों के बारे में इसमें भी गिवन होता है नोटिफिकेशन में। और ये भी होता है जो आपकी मेन आई होती है ना, जो डोमिनेंट आई होती है, वो हमारी राइट वाली होती है दोस्तों। क्योंकि जो ये फोर्स होता है ना इसमें एक्चुअली में हम लोग जब निशाना साधते हैं ना, तो ये वाली आंख बंद होती है, ये वाली हमारी क्या होती है, खुली रहती है। तो इसको सिक्स बाई सिक्स, जो राइट वाली होती है ना दोस्तों, इसको सिक्स बाई सिक्स रिकमेंडेड है ये, और जो लेफ्ट वाली है वो सिक्स बाई नाइन भी चलेगी आप लोगों की, ठीक है। अब कई बच्चे कहेंगे सर मेरे को चश्मा लगा हुआ, दो नंबर का चश्मा सर, तो कैसे हटवाएं? तो कई बच्चे क्या करवा लेते हैं, लेसी करवा लेते हैं। देखो लेसी भी करवाना ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अगर आप लोग जितना नेचुरली चलोगे ना आपको फायदा है, क्योंकि लेसिक में क्या होता है, आगे चल के आप पानी वगैरह नहीं मार सकते, आप मुंह धो नहीं पाओगे, क्योंकि ट्रेनिंग होनी है आपकी भैया, तो उसमें दिक्कतें आ सकती है भैया। तो मैं रिकमेंड करूँ जितना नेचुरली अगर आप उस चीज़ को क्योर कर सकते हो तो क्योर कर लेना, बाकी लेसिक तो है हमारे पास जी। फिर आगे जो कलर ब्लाइंडनेस है उसका कैसे चेक करते हैं भैया, ये तो ऐसा डिजीज का क्योर होना बिल्कुल ही लाजमी है ही नहीं, मतलब क्योर होता ही नहीं, कोई या तो कोई कलर ब्लाइंडनेस है या कोई नहीं है जी, क्योंकि ये वंशानुगत हेरिडिटरी से आता है जी। तो इसमें क्या होता है कि आपको एक किताब दी जाती है पढ़वाने के लिए, जो बोलेंगे कि सर इसमें क्या लिखा है, कुछ पैटर्न्स होते हैं वो सिर्फ ये जानने के लिए बंदा कलर ब्लाइंडनेस है या नहीं है जी, ठीक है जी। तो वो चार पांच पेज आपको फटाफट पढ़ा देंगे, जिनको पता लग जाएगा कलर ब्लाइंडनेस है या नहीं है जी। ये तो सिंपल सा हो गया। फिर आगे न्यूज़पेपर, ये न्यूज़पेपर करते हैं कि पास से पढ़ा जा रहा है या नहीं जा रहा है जी, ठीक है। आपकी कुछ एक स्पेसिफाइड डिस्टेंस पे न्यूज़पेपर रख देंगे और वो बोलेंगे पढ़ के दिखाओ, कोई न्यूज़ वगैरह कुछ लाइन पढ़वा लेंगे, यहाँ से पढ़ो यहाँ से पढ़ो, वो आप पढ़ दोगे अगर आपकी नज़रें ठीक है जी। फिर होता कैसे ही है, जैसे मान लो ये तो पास का हो गया, दूर का कैसे होता है भैया, आपको पता है जैसे हम लोग हमारे आसपास की तो दुकानें होती हैं नज़र चेक करने की, हाँ चश्मे वाली, तो उनमें जैसे चेक होता है ना वैसे ही होता है दोस्तों वहाँ पे। उसमें क्या होता है, डॉक्टर का हेल्पर होता है वहाँ पे, वो यहाँ पे आपके हाथ रख लेगा या कोई पेज वगैरह रख लेगा कि आप इसी आंख से देख पाओ जी। तो ऐसे ही होता है, दूर रखा कोई वो होता है ना बॉक्स सा, उसके उसके अंदर लिखे होते हैं एक साइड तो इस टाइप वाले जैसे होते हैं, आपने देखा होगा जी, ठीक है जी, ये वाले होते हैं, इस साइड वाले हो गए, और एक काउंटिंग भी होती है एक दो तीन चार, और एक हमारे ए बी सी डी।
तो वो डॉक्टर की मर्जी है भैया कौन सा पढ़वाएगा वहाँ पे, ठीक है जी। तो डॉक्टर की मर्जी है वो काउंटिंग पढ़वाना चाह रहा है या ये वाली स्ट्रक्चर पढ़वाना चाह रहा है या वो ए बी सी डी पढ़वाना चाह रहा है, तो उससे पता लग जाएगा इसका नंबर का चश्मा है या नहीं है, क्योंकि उसमें स्पेसिफिकेशन होती है, ये वाली लाइन अलग से होती है, ये वाली लाइन अलग से होती है। तो आई टेस्ट ऐसे होता है दोस्तों आप लोगों का। फिर बोले कि सर टीथ टेस्ट कैसे होगा, तो ये हमारे इकट्ठे हुए थे जी, ईयर टेस्ट के बाद हो गया, हमें बाहर भेज दिया गया। उसके बाद क्या है, आई टेस्ट के लिए बुलाया गया, फिर आई टेस्ट एक एक के सबके किए, फिर बाहर भेज दिया गया। फिर किसके लिए बुलाया गया, टीथ के लिए जी। टीथ के लिए जनरली बच्चे को तो सर फीलिंग करवा रखी है, एक्सेप्टेबल है कि नहीं है, बिल्कुल सही है। अगर आपने अच्छे अच्छे तरीके से फीलिंग करवा रखी है ना तो वो एक्सेप्टेबल है भैया, कोई दिक्कत नहीं होने वाली वहाँ पे। कई बोलते हैं कि अगर सर दांत टूटा हुआ है तो दांत टूटने में भैया डॉक्टर पे डिपेंड करेगा, क्योंकि कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। कई बार मैंने ऐसे भी सुना कि किसी के दांत टूटे हुए तो उसको क्या है ऐसे पास कर दिया, और कईयों के एक दांत में थोड़ा सा क्रैक आ रखा था उसका पॉइंट बना रखा दोस्तों वहाँ पे। तो ये डॉक्टर टू डॉक्टर वेरी करता है दोस्तों ये वाला जी, ठीक है। नोज वाला तो बिल्कुल सिंपल वाला है कि अगर डीएनएस वगैरह है ना आप लोगों को तो माइल्ड डीएनएस चल जाएगा आप लोगों का जी, ज़्यादा कुछ दिक्कत की नहीं। लेकिन अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम है भैया अपना इलाज करा लेना आप लोग पहले से ही, तो इन चीज़ों के बारे में ध्यान रखोगे। तो हमारे ये सब टेस्ट एक ही डॉक्टर के पास हुए थे जी। इसके बाद हम लोगों को क्या है दूसरे हॉस्पिटल में भेजा गया था, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, क्योंकि क्योंकि वहाँ पे क्या है हमें ब्लड और अपने यूरिन सैंपल देने थे जी, जिससे हमारे अलग टाइप के जो डिजीज़ वगैरह है वो पता लग पाए जी। यूरिन और ब्लड सैंपल वहाँ से हो गए जी। फिर क्योंकि इसमें ब्लड ग्रुप भी देखना होता है, सब चीज़ें देखनी होती है, इनसे पता लग जाता है उसका जी। वहाँ पे एक्सरे वगैरह भी करवा जाता है। एक्सरे से कि अगर किसी कोई हड्डी वगैरह टूटी हो, कोई बचपन में चोट लगी हो, अभी तक क्या है उसकी इंजरी हो, तो ये सब चीज़ें पता लग जाती है उनको दोस्तों, तो इसलिए करवा जाता है। बीपी भी चेक किया जाता है। वैसे जब किसी का मेडिकल होता है तो उस टाइम बीपी हाई ही होता है जी, तो वो जैसे 80 टू 120 होता है ना, तो जनरली वो 20-30 एक्स्ट्रा ही मान के चलते हैं कि बच्चे का इतना होगा जी। लेकिन अगर आपका बीपी जा रहा है 180, 190, तो भैया बीपी का पॉइंट बनने के पूरे चांस है जी, ठीक है जी। क्योंकि उस टाइम में सबको पता है कि सब नर्वस होते हैं जी, तो बीपी हाई होने के चांस होते हैं, तो 20-30 वो एक्स्ट्रा मान के चलते हैं कि बच्चे का निकले निकल आएगा जी। लेकिन अगर फिर भी ज़्यादा आ रहा है तो आप लोग चेक कर लेना इसको भी। फिर वहीं पे क्या चेक होता है हमारी पाइल्स वगैरह हाइड्रोसिल, ये हमारे जैसे पता है अगर किसी बंदे को पाइल्स वगैरह चेक होते हैं ना भैया, तो पहले से इलाज करा लेना अपना कि वहाँ जाके क्या है, एक तो अच्छी अच्छी सुनोगे वहाँ पे डॉक्टर से, और क्या है पॉइंट भी बनेगा दोस्तों इसका जी, ठीक है। हाइड्रोसील क्या होता है जनरली, जैसे आप लोगों को पता है जो टेस्टाइज होते हैं ना उनका साइज बढ़ जाता है जी, तो सभी को पता है किसको हाइड्रोसील है किसको नहीं है, क्योंकि ऐसी कोई चीज़ नहीं भैया कि चोट लगी उसको पता नहीं लगा, तो अपना इलाज करवा लेना दोस्तों, क्योंकि ये चीज़ें सामने पकड़ ले आ जाएंगे वहाँ पे जी, इसमें बचने वाले नहीं आप लोग, क्योंकि स्पेशली जो डॉक्टर है ना वो देखते बता देगा कि दिक्कत है ही नहीं है दोस्तों वहाँ पे जी। फिर आते कि ये तो हो गए हमारे इस टाइप के डिजीज। फिर हमारी होगी फिजिकली चेक, फिजिकल तरीके से कैसे चेक करते हैं वहाँ पे। पहले चेकिंग होती है नॉकनी की जी। किसकी चेकिंग होती है जी? नॉकनी की। नॉकनी में देखते हैं वो जैसे कि खड़े होने पे जो दोनों घुटने वो मिलने नहीं चाहिए दोस्तों, उनमें क्या रहना चाहिए, कुछ ना कुछ गैप रहना चाहिए। अगर गैप है तो नोकनी ओके है, अगर गैप नहीं है वो मिल रहे हैं तो भैया नोकनी हो जाएगा वहां पे। तो इसके लिए कुछ एक्सरसाइज वगैरह आते हैं, आप लोग यूट्यूब वगैरह आप देखोगे ना तो हो जाएंगे, तो इसमें भी ध्यान रखना आप लोग। और नोकनी के साथ साथ वो वेट भी चेक करते हैं वहाँ पे। बाकी अगर आप लोगों ने फिजिकल क्लियर कर ही दिया तो, तो, तो वेट में थोड़ा सा ज़्यादा होने की कमी चांसेस है यहाँ पे। बाकी वेट को भी ध्यान रखना, वहाँ वेट का भी पॉइंट बना देते हैं जी। वो ये वाला वेट वाला है ना, जनरली वो डॉक्टर पे डिपेंड करता है जी। कुछ चीज़ें तो सिर्फ डॉक्टर पे ही डिपेंड करेंगे जी। वहाँ डॉक्टर अगर आपने थोड़ा सा अच्छे से घर पे खाना पीना खा के आया है और बीवी से अच्छी अच्छी बातें सुन के आया तो वो आपको भी अच्छी बातें बताएगा। अगर वो बुरी बुरी सुन के आए तो वो भैया आपके ऊपर भड़ास निकाल देगा जी। सिंपल सी बात है जी, इसमें कोई नकार नहीं सकता। तो नोकनी हो गया, फिर हैंड फिंगर हो गई, उंगलियां वगैरह चेक करेंगे कोई टूटी वगैरह तो नहीं है, ऐसे करवा के देखेंगे जी, ठीक है। तो सब चीज़ें चेक होती है वहाँ पे जी कि आप लोग ऐसे मिलनी चाहिए, टेढ़ी नहीं होनी चाहिए जी, ठीक है, कर्व नहीं बनना चाहिए दोस्तों। तो ये चीज़ें क्या है वहाँ पे चेक होंगी जी, तो ये वाले भी आप लोग ध्यान रखोगे। फिर आगे वेन्स की, कई बोलते हैं कि सर मेरे जो हाथ की नसें ना बहुत ज़्यादा उखड़ी हुई है जी और बच्चों की नहीं है, या मेरे जो वेरिकोज वेन है वो ज़्यादा है। तो वेरिकोज वेन ही एक ऐसा डिजीज़ है जो दिक्कत देता है जी, क्योंकि रनिंग में क्या होता है वो ज़्यादा बच्चा दौड़ नहीं पाता जी। तो वेरिकोज वेन वाला अपना इलाज करवा लेना। बाकी वेन्स तो देखो ये नेचुरली होता है जी, कईयों की क्या है बिल्कुल दिखती नहीं है, कईयों की क्या बिल्कुल बिल्कुल सामने दिख जाती है दोस्तों। तो वेरिकोज वेन अलग डिजीज होता है और ये अलग से वेन्स दिखना ये अलग बात है दोस्तों। तो वेरिकोज वेन वाला आप लोग अपना इलाज करवा लेना। फिर आती है बात फ्लैट फुट की। फ्लैट फुट क्या होता है, जैसे जो ये पैर होता है ना दोस्तों, कई बच्चों का पैर बिल्कुल ऐसा होता है, बिल्कुल फ्लैट, ठीक है जी। और कहीं क्या होता है ऐसा होता है बिल्कुल, ठीक है, ऐसा होता है ना। तो ये वाला होना चाहिए आप लोगों का। ये फ्लैट फुट में क्या है, डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और आप लोगों को पॉइंट बना दिया जाएगी, ठीक है जी। क्योंकि जो बच्चा रनिंग करने वाला होगा ना उसका ये फ्लैट फुट बनेगा ही नहीं, क्योंकि हम लोग पंजब दौड़ते हैं, पंजब दौड़ने के लिए फ्लैट फुट का होना यहाँ पे इस पॉइंट पे जोर होता है, तो यहाँ पे गैप क्रिएट हो जाता है धीरे धीरे हमारा जी। तो फ्लैट फुट तो होने के चांस ही नहीं है अगर आप लोगों ने रनिंग वगैरह अच्छे से की है। बाकी बहुत कम बच्चे होते हैं जिसका फ्लैट फुट होता है जी। फिर कई बच्चे बोलते हैं कि सर टैटू है, टैटू का क्या फंडा होगा भैया? देखो ये टैटू वाला है ना, कई बार डॉक्टरों ने छोड़ भी दिया और कई बार क्या टैटू देखते ही पॉइंट बना दिया। जैसे कई बार ओम लिखवा लेते हैं, कुछ और लिखवा लेते हैं, ठीक है भैया। ये चीजें वैसे अलाउ नहीं करते किसी फोर्स में भैया, बाद में टैटू बनवाना बाद में देख लेना अपनी, ठीक है। लेकिन पहले क्या टैटू वगैरह मत बनवाना कि बाद में जाके दिक्कत उठानी पड़े, क्योंकि पॉइंट बना देंगे वो री री मेडिकल में आएगा दोस्तों आप लोगों का। तो ये बातें ध्यान रखो, टैटू वगैरह मत बनवाना आप लोग। बाकी डॉक्टर पे डिपेंड करेगा, किसी को टैटू था उसको भी पास कर रखा है, इसको टैटू नहीं था उसको पास नहीं किया भैया। फिर अगर री मेडिकल होगा या नहीं होगा, देखो अगर आप लोगों के पॉइंट्स बन गए, चाहे कितने भी पॉइंट बन जाएं, ऐसा नहीं होगा कि आईज के दो पॉइंट बन गए, आईज का एक पॉइंट बनेगा, ठीक है, टीथ का हो गया, ईयर का हो गया, और अलग अलग चीजें आपके पास है जी, इनके अलग अलग पॉइंट्स बनेंगे जी।
और वो एक सर्टिफिकेट में लिखे होंगे। अगर आपका री मेडिकल होगा दोस्तों, उसमें लिखा होगा कि ये वाली पहली दिक्कत इसका आपको, सेकंड वाली ये दिक्कत है, थर्ड वाली ये दिक्कत है। री मेडिकल में क्या है और भी मुश्किल होता है दोस्तों। जैसे जैसे आप लोग मान लो किसी बच्चे को आई की दिक्कत है, आंख में दिक्कत आ गई कि उसकी आई साइट ठीक नहीं थी, अब वो री मेडिकल में जाएगा ना तो आई स्पेशलिस्ट के पास जाएगा, ये बात ध्यान रखना। यहाँ पे तो जनरल डॉक्टर चेक कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पे आई स्पेशलिस्ट चेक करेगा तो वहाँ पे लेसिक करवा के जाओगे ना तो भी फंसने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं जी। तो पहले ही अपनी क्योर करवा लेना दोस्तों, क्योंकि री मेडिकल में जनरली आई वाले या कुछ और हमारे मेजर डिजीज वाले जाते हैं ना, मेजर प्रॉब्लम वाले, तो जनरली वो फेल ही होते हैं भैया। हाँ, ये वेट वाले हो गए या कुछ ऐसी चीज़ें जो क्योरेबल है उन वाले तो बच जाते हैं, लेकिन ये इस बार इस टाइप के दोस्तों बाकी फेल ही होते हैं फिर वहाँ पे जाके जी। तो ये चीज़ें हैं जो आप लोग पहले अपना क्लियर करा के, अपने पहले अपनी क्योर वगैरह करा के तब मेडिकल करवाना आप लोगों को। अगर आपको कोई भी पॉइंट नहीं मिला तो आपको कुछ नहीं मिलेगा वहाँ पे जी, ठीक है। कुछ नहीं मिलेगा मतलब कोई सर्टिफिकेट वगैरह कुछ नहीं मिलेगा कि आप पास और फेल। हाँ, अगर आपके पॉइंट्स बने हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा। सर्टिफिकेट का मतलब एक, एक डॉक्यूमेंट मिलेगा, उसमें क्या गिवन होगा, ये दिक्कत है। अगर आपको वो सर्टिफिकेट नहीं मिला इसका मतलब है कि आप बिल्कुल फिट हो जी, ठीक है। बस आप फाइनल रिजल्ट की वेट करना आप लोगों को दोस्तों, मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसके बाद करना जी। तो ये हमारा टोटली मेडिकल होता है जी। इसके बाद क्या है, शाम तक हम फ्री हो गए थे, फ्री होने के बाद वहाँ से निकल लिए थे जी। तो इस ये मेडिकल प्रोसेस के दौरान अगर आप लोगों ने कहीं पर भी अपनी बाहर से या अंदर से कहीं जुगाड़ लगाने की कोशिश की भी ना, तो आप पकड़े जाओगे दोस्तों। हर जगह लिखा होता है कि बाहर ये जो ठीक है पैसे में काम करवाने वाले होते हैं ना, इनसे क्या रहना आप लोगों को, सावधान रहना है जी, ठीक है। पैसे वगैरह में काम नहीं होता है जी, ये बात ध्यान रखना आप लोग जी, ठीक है। कई बच्चे बोलते हैं कि सर मेरे मामा का वहाँ पे ऐसे है और मैं मेडिकल देने की जरूरत नहीं है। भैया इनके झांसे में मत आना, ठीक है। अपना कैरियर बर्बाद कर लोगे आप लोग। अपने एंड में कोई कमी ना छोड़ो यार, दिक्कत ही नहीं है किसी चीज़ की, पैसे देने की क्या जरूरत है वहाँ पे जी, ठीक है जी। तो उसके बाद हमारा मेडिकल हो गया था और हम लोग घर आ गए थे जी। तो इस वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करना था कि मेडिकल होता कैसे है। अगर फिर भी किसी बच्चे कोई क्वेरी है कि सर ये इसमें दिक्कत आ रही है या इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तो आप लोग comment कर सकते हैं, मैं आप लोगों को जवाब दूंगा दोस्तों, ठीक है जी। तो इस वीडियो में इतना डिस्कस करने वाले थे। Thank you दोस्तों।